अगर घर में बहुत जादा कलेश हो रहा है तो इसका क्या कारण है यह बात भी किसी ने मुझे कमेंट बहुत जादा कलेश हो रहा है बाई भाई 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 भा काफी सारी खटी हो गई है इसका मूल कारण क्या है उनकी जो लड़ रहे है ना आपस में उनकी गरह स्थिती कुछ इस प्रकार की चल रही है जिसकी वज़े से उनके vibration low हो रखी है तो अगर ऐसे लोग जो बहुत जादा आपस में लड़ रहे हैं किसी घर में उनकी पत्री का खोल के देखे तो पता चलेगा कि इनकी घर है कुछ ना कुछ कमजोर है जिसकी वज़े से क्या हो रहा है कि इनको पुरानी बाते जादा याद आ रही है या एक ही प् कमजोर होती है तो ऐसे हो फ़्लो होती है जिसकी लोग पत्री का को चऺ करा है उसमें को चेक करें कि किया और इसके गर हुआ हो तो ऐसे घरहों में क्या करना च्छिए, टाइम टाइम फे यग्य और हवन कराना चाहिए, यग्य-हवन अनुष्छानकराने चाहिए, को गीता का बार्ट कराना चाहिए, भागवत करानी चाहिए, रामचरित मानस शुछान, वैककем बाय हो कुछ अच्छा और ऐसी जगह पे नहीं रहती है वो वहां रहती है जहां गंदे विचार चल रहे हो हो लस्ट हो या गंदगी हो ऐसी जगह पे वो जादा रहना पसंद करती है तो जैसे ही आप उस घर का शुद्धी करन करना शुरू करते हो उस घर में यग्य हवन कराना शुरू करते हो लोगों ने, ठीक है, अगर उनको अपने घर का solution चाहिए, कि भाई ऐसा कलेशी महोल नहीं चाहिए तो definitely first step है कि पहले तो अपने पत्रिका चेक कराओ, पत्रिका चेक कराओ, अपनी भी और वो इंसान practices में रहो, ठीक है nature से connect रहो, yoga करो, exercise करो तो उससे जो है, धीरे-धीरे आप देखोगे कि वो कलेशी महोल जो है, धीरे-धीरे हटता जा रहा है उस घर का, ठीक है तो बस आज का एक छोटा सब वीडियो कि अगर आपके घर में भी बहुत जादा खलेश हो रहा है, तो उसका basic कारण ये है कि आपके घर में एक से जादा सदस्यों की जो है, planetary ग्रहस्तिती जो है, वो कमजोर चल रही है जिसकी वज़े से जादा negativity घर में भर गई है, बट इस negativity को अगर आपको घर से बाहर निकालना है, तो सबसे पहले आप अपनी पत्री का को चेक कराओ और उसके साब से जो भी आपको solutions मिल रहे हैं, उसके उपर काम करो plus positive practices करो, और time-time पे यग्यहवन अपने घर में ज़रूराओ जैसे आप अपना शुद्धी करन करते हो न, salt bath कर लिए, कभी कुछ कर लिए, वैसे ही